डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का Bansur P.G. College की ऑनलाइन क्लासेज में स्वागत है। जैसे कि आप सभी को पता है, हम जो टॉपिक लास्ट टाइम में हमने पढ़ा, ये डायग्राम हमने समझा, जो कि हमारा टॉपिक था पॉइजन एपरेटर, यानी पॉइजन एपरेटर टॉपिक हमने स्टार्ट किया है। और उस पॉइजन एपरेटर में जो सबसे पहले आज हम जो बात करने जा रहे हैं वो बात करेंगे एक जोड़ी विष ग्रंथियाँ, जिनका चित्र कल मैंने आपको समझाया था। तो पहला पॉइंट को मैंने समझा दिया है। अब जो है इस पॉइजन एपरेटस में, जैसे कि मैंने बताया, पहला टॉपिक मैंने समझा दिया है इसमें, इसको आज और मैं नोट्स के द्वारा और बताऊंगा। नेक्स्ट है उनकी वाहिनियाँ, ठीक है, और फिर नेक्स्ट आएगा विषदंत, नेक्स्ट आएगा पेशियाँ। यानी चार टॉपिक हमारे इस पॉइजन एपरेटर्स के अंतर्गत हम पढ़ेंगे, जिनमें से पहला टॉपिक चित्र के द्वारा समझा दिया गया है कल। अब आगे बात करते हैं इस पॉइजन एपरेटर की, ठीक है। जिन्होंने नहीं देखा वो एक बार देख लें, मैं एक बार फटाफट से रिवाइज कर देता हूँ कि जैसा कि मैंने कल बताया कि ये एक विनोम ग्लैंड होती है कोई भी स्नेक के अंदर, ठीक है। और ये विनोम ग्लैंड जो होती है ये क्या करती है, यहाँ पर विनोम रहता है, विनोम मीन्स विष रहता है। ये पीछे विनोम ग्लैंड के पीछे कंप्रेसर मसल्स पाई जाती हैं, जो इसको क्या करती है, कंप्रेस करती हैं। कंप्रेस यानी इसको पिचकाती हैं एक तरह से, जिस कारण से ये प्रेशर के साथ में ये विनोम इस नलिका से होता हुआ इसके दांत, दांत को बोलते हैं फैंग, क्या बोलते हैं दांत को, विष दंत को क्या बोलते हैं, फैंग। फैंग से होता हुआ बाहर निकलता है। कौन, विषदंत। जैसे कि इस साइड वाले चित्र में ये दिखाया हुआ है, ये आ रही है या विनोम आ रहा है इस कैनाल में से होता हुआ, और ये देखो ये बूंद जो आ रही है ये है विष, विनोम यानी विष, विष की ये बूंद आ रही है, ठीक है। ये जहर निकलता है। इसमें मैंने बताया आप लोगों को कि सबसे पहले जो ये आपको विष ग्रंथि जो दिखाई दे रही है, इस विष ग्रंथि में विष का निर्माण होगा। ये एक जोड़ी होती है, एक इधर की साइड में है तो एक उसके जस्ट पैरेलल उधर की साइड में होगी, यानी दोनों जो ये दंत होंगे, दोनों ये दो दांत दिखाई दे रहे होंगे आपको, एक तो ये रहा, ठीक है, और दूसरा फैंग यानी विष दंत ये रहा। तो यानी दोनों दांतों में ये विष ग्रंथियों के द्वारा विष इनमें आता है। अब इनमें जो होती हैं, देखो शुरुआत में जहाँ पर विष ग्रंथि होती है वहाँ पर जो जो नलिका होती है उसको बोलते हैं प्राइमरी विनोम डक्ट। उसके बाद में थोड़ा सा आगे की ओर आती है उसको बोलते हैं सेकेंडरी विनोम डक्ट, ठीक है। और इसके बाद में जब इसका जबड़ा जिसमें दांत स्थित होते हैं, फैंग स्थित होते हैं, वो एक प्रोटेक्टिव सीथ के द्वारा ढके हुए रहते हैं और उनमें से दांत जो है उनमें से निकलती हुई ये फिर बाहर ये कौन आता है, विनोम। जिस भी बड़े जंतु को या बड़े शिकार को अचेत करना हो या मारना हो, उस स्थिति में ये जहर निकालते हैं। सीधा सा फॉर्मूला है, ये डायग्राम आप याद कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, सिंपल है, ठीक है। ब्लैक एंड वाइट डायग्राम जो है इसमें भी यही चीज़ बताई थी मैंने कल, लेकिन ये थोड़ा सा कठिन पड़ता है बनाने में, तो मेरे हिसाब से वो पहले वाला जो डायग्राम था कलर, वो आपको सुविधा भी रहेगी, आराम से बना भी देंगे। तो यदि आता है क्वेश्चन, क्योंकि आया हुआ क्वेश्चन है ये विष उपकरण क्वेश्चन आया हुआ है और हर एक वर्ष छोड़ करके आता भी है ये क्वेश्चन, इसलिए इस क्वेश्चन को हल्के में ना लेकर के थोड़ा गंभीरता से लें, ठीक है। ये भी कल मैंने इनकी जो स्ट्रक्चर थी, अब स्ट्रक्चर मैंने कल बताई थी, इसके बारे में थोड़ा सा बताया था मैंने कि वो जो जहर है वो इस कैनाल में से होता हुआ ऐसे आता है, इधर से होता हुआ इधर से निकलता है, और जिस जंतु को काटना हो उसके ऊपर निकल जाएगा, वो दांत दांत काटेगा यहाँ पर, ये तो ये ये काट ये काटेगा यहाँ से, तो एक ये हिस्सा जो है, ये दांत जो है ये चुबाएगा यहाँ से, वो एनिमल चुबाएगा, तो ये जो है विषदंत यहाँ से डिस्चार्ज होगा और इसी के साथ में वो क्या होगा, विष मिल जाएगा उसके बॉडी में। सीधी सी बात है, ठीक है। तो सिंपल है, कहीं कोई दिक्कत होने वाली नहीं है, ठीक। तो पहला इसमें जो डायग्राम दिखाई दे रहा है आपको ये विषदंत का है, कौन से टाइप के, सोले नो ग्लाइफ ग्लाइफ दंत जो है उनका अनुलंब काट है, ठीक है। यानी ये वाला तो ए वाला तो अनुलंब काट है, बी वाला जो है कौन सा है, अनुप्रस्थ काट है, ठीक है। और सी वाला जो है उसका संपूर्ण खांच युक्त विषदंत है। आगे हम आज जो बात करेंगे विष ग्रंथियाँ, जैसे कि हमने अभी पढ़ी विष ग्रंथियों के बारे में, चित्र में देखा, उनके बारे में अब विस्तृत चर्चा करते हैं, क्या होती हैं विष ग्रंथियाँ। तो देखिए सबसे पहले विष ग्रंथियों के बारे में कि ये जो विष ग्रंथियाँ हैं, एक जोड़ी कोष जो है आकार, जिसको सैक लाइक बोलते हैं, कोष आकार यानी सैक लाइक, कोष यानी सैक लाइक यानी आकार की विष ग्रंथियां जो है ऊपरी जबड़े की आंतरिक सतह पर, कहाँ ऊपर का जो जबड़ा होगा, अपर जा जो होता है उसकी जो इनर सरफेस होती है उस पर दोनों ओर, किधर होती हैं ये दोनों ओर, जैसे चित्र में तो एक ओर दिखाई दे रही थी, तो एक बार में तो एक ओर ही दिखाई देगी अपन को, तो दोनों ओर स्थित होती हैं। कौन स्थित होती हैं, विष ग्रंथियां।
यह संभवतः ऊपरी ओष्ठीय या पैरोटिड हो ग्रंथियां होती हैं। यानी ये क्या होती है संभवतः माना क्या गया है इनको, इनको सुपरलेबियल या पैरोटिड ग्लैंड माना गया है इनको, ठीक है। समुद्री सर्पों में, कौन से सर्पों में? समुद्री सर्पों में जो ग्रंथियां हैं वो छोटी होती हैं, अंडाकार होती हैं। कैसी होती हैं? छोटी अंडाकार होती हैं। पर वाइपर में, पर की जगह साथ में लिख दें परंतु, ठीक है, परंतु वाइपर में ये बड़ी तथा नलाकार होती हैं, ठीक है। तो परंतु लिख लें, ज़्यादा ठीक रहेगा यहाँ पर। चलिए आगे बात करते हैं कि जो विष ग्रंथियां हैं, विष ग्रंथियां तंतुओं की सहायता से अपने स्थान पर स्थित रहती हैं। मतलब जो भी इसके जो तंतु होते हैं ना, उनकी सहायता से जो भी विष ग्रंथियां हैं वो अपने स्थान पर क्या है, स्थित रहती हैं। अब अग्र तंतु जो है, एंटीरियर लिगामेंट जो है, वो ग्रंथि के अग्र अंत को मैक्सिला के साथ तथा पश्च तंतु ग्रंथि को क्वाड्रेट के साथ में जोड़े रखते हैं। नेक्स्ट है, प्रत्येक ग्रंथि जो है एक मोटे फाइबर युक्त संयोजी ऊतक के बने संपुट से या संपुट में घिरी हुई रहती है। किनके? संयोजी ऊतक के बने कैप्सूल के द्वारा वो घिरी हुई रहती है तथा अधिकतर एक पंख सदृश संकुचक पेशियों फन शेप्ड कॉन्स्ट्रिक्टर मसल्स द्वारा ढकी रहती है। ये पेशियां अक्सर टेम्पोरल मासिस्टर या मासिस मासिस्टर पेशियां कहलाती हैं। सर्पदंश के समय इनके फैलने से विष ग्रंथि जो है विष निचुड़कर वाहिनी में आ जाता है। मतलब प्राइमरी विनोम डक्ट है, उसमें निकल के विष जो है उन कंप्रेस सेल के द्वारा क्या होगा, कॉन्ट्रैक्शन होगा वहाँ पर। देखो कंप्रेस्ड सेल बोल दो चाहे कॉन्स्ट्रिक्टर सेल बोल दो, बात एक ही है ना, जो कि फन शेप्ड होती है ना, तो पंख से पंख के समान होती हैं, जो मैंने पीछे एक साइड में बताई थी कि इनमें संकुचन होता है, वो उनको हम बोलते हैं कंप्रेस्ड सेल या कॉन्स्ट्रिक्टर मसल्स। एक बात, कंप्रेस्ड मसल्स या कॉन्स्ट्रिक्टर मसल्स एक ही बात है। तो वो जैसे ही उनमें संकुचन होगा तो वो आगे की ओर विष बहेगा, कहाँ? पहले तो प्राइमरी विनोम डक्ट में आ जाएगा, फिर उसके बाद में सेकेंडरी में आ जाएगा, और लास्ट में उसमें फैंग जो उनका विष दंत होता है उसके द्वारा बाहर त्याग दिया जाएगा। ठीक है, अब इसका विष उपकरण का दूसरा पॉइंट है विषवाहिका। क्या है? विषवाहिका। चलिए इसके बारे में चर्चा करते हैं। क्या होता है पॉइजन डक्ट? ठीक है, विषवाहिका को बोलते हैं पॉइजन डक्ट। अब ये जो पॉइजन डक्ट है, देखिए कि प्रत्येक विष ग्रंथि के अग्र सिरे से एक सकरी विषवाहिका निकलती है। क्या निकलती है? एक सकरी विषवाहिका निकलती है। वाहिका जो है जबड़े के किनारे के साथ साथ आगे की ओर बढ़कर विषदंत के ठीक आगे अपने आप पर लूप बनाने के पश्चात विषदंत के आधार पर या उसमें उपस्थित खांच या नलिका में खुलती है। ठीक है, नेक्स्ट विषदंत। विषदंत जैसे कि मैंने बताया कि विषदंत को ही हम क्या कहते हैं इंग्लिश में, फैंग कहते हैं। तो ये फैंग्स दो होते हैं, हमें पता है। तो देखिए इनके बारे में कि जो विषदंत कुछ विशिष्ट दांत होते हैं जो मैक्सिलरी अस्थियों से जुड़े रहते हैं। कौन सी से? मैक्सिलरी, जो ऊपर का जबड़ा होता है ना इसका, उसमें ये मैक्सिलरी बोन होती हैं, उन उनसे ये दांत जुड़े रहते हैं। ये लंबे, कौन इनके दंत लंबे होते हैं, वक्रित होते हैं, घूमे हुए होते हैं, तीक्ष्ण यानी पहने होते हैं और नुकीले, ठीक है, नुकीले होते हैं। ये शिकार के शरीर में विष इंजेक्ट, इंजेक्ट यानी डालने का ना, जैसे अपने इंजेक्शन लगता है ना, इंजेक्ट करने के लिए हाइपोडर्मिक सुइयों की तरह कार्य करती है। हैं। कौन? विषदंत। एक कार्यशील विषदंत के टूट जाने पर या क्षतिग्रस्त हो जाने पर यह अतिरिक्त विषदंत द्वारा प्रतिस्थापित हो जाता है, यानी अतिरिक्त विषदंत निर्माण होगा और उसके द्वारा प्रतिस्थापित हो जाता है। संरचना व स्थिति के आधार पर विषैले सर्पों में, क्या विषैले सर्पों में तीन प्रकार के विषदंत होते हैं। कितने प्रकार के? तीन प्रकार के फैंग्स होते हैं, जिनको अभी हम देखेंगे चित्र के द्वारा। ठीक है, अब चित्र 20.6 में हमारे ये इसमें दिखाए हुए हैं विषदंत। देखो इसमें पहले एक बार इधर देख लो आप, मैं स्लाइड से बता देता हूँ। पहला आएगा आपका ओफिस्टोग्लाइफस, ठीक है, दूसरा आएगा आपके प्रोटियोग्लाइफस और तीसरा प्रकार का आएगा सोलिनोग्लाइफस, ठीक है। सोलिनोग्लाइफस जो है वो अभी हमने देखा था, ठीक है। तो आगे बात करते हैं, अब एक एक की बात करते हैं हम। यहाँ देखिए आप, सबसे पहले इनके चित्र चित्र देख लीजिए। जैसा कि आपको चित्र जो दिखाई दे रहा है विषदंत का, ये इसमें चार प्रकार के दंत विन्यास को दिखाया हुआ है। अब चार प्रकार के जो दंत विन्यास है, सबसे पहला है एग्लाइफस, दूसरा है बी, ये तो एग्लाइफस, बी वाला बात करते हैं ओफिस्टोग्लाइफस, सी प्रोटीरोग्लाइफस, ठीक है, डी सेलिनोग्लाइफस या सोलेनोग्लाइफस, ये रहा, ठीक है, इसकी हमने बात भी करी थी अभी। बाकी का ई पॉइंट, पॉइंट क्या है, ये वाला, ये है जो वाइपर के जो विषदंत है विश्राम अवस्था में जो होते हैं वो, ठीक है। और एफ क्या है, इसके अंदर आक्रमण के समय तना हुआ विषदंत, जैसे कि ये, ये क्या है, आक्रमण के समय तना हुआ है, जैसे किसी को डसना हो तब की स्थिति है। चलिए आगे बात करते हैं। इसके अंदर सबसे पहले हम, जैसे कि हमने बताया तीन प्रकार के होते हैं मुख्य रूप से। अब वो तीन प्रकार की बात कर रहे हैं विषदंतों की। सबसे पहला आता है हमारे ओफिस्टोग्लाइफस। तो ओफिस्टोग्लाइफस की चर्चा करते हैं। जैसा कि आपको दिख रहा है ओफिस्टोग्लाइफस जो है, ओफिस्तो का यहाँ अर्थ होता है पश्च और ग्लाइफस का अर्थ होता है खोखला। क्या होता है? खोखला। यानी इस प्रकार के दंत जो है वो कौन से कुल के, कोलुब्रिडी, कोलुब्रिडी कुल के कुछ विषैले सर्पों में पाए जाते हैं। कौन से? ओपिस्थोग्लाइफस टाइप के दंत। इन सर्पों में विषदंत जो हैं छोटे व मैक्सिला के पश्च भाग में स्थित होते हैं। यानी विषदंत कैसे होंगे? छोटे होंगे और जो मैक्सिला है उसके पश्च भाग में स्थित होंगे। ठीक है, नेक्स्ट है जो मैक्सिला के अग्रभाग में छोटे दांत होते हैं। कुछ जातियों में विषदंत ठोस होते हैं, अन्य में इनकी पश्च सतह पर एक खांच होती है। यानी कुछ जाति जो होती हैं उनके अंदर जो विषदंत होते हैं वो कैसे होते हैं भाई? ठोस होते हैं। और अन्य में इनकी जो पश्च सतह होती है उन पर एक क्या होती है? खांच होती है, जिससे लार को शिकार के जख्म में छोड़ा जाता है। ठीक है, लार को छोड़ा जाता है। विषदंत की पश्च स्थिति कुल कोलुब्रिडी, कौन सी? कोलुब्रिडी में अनेक रूप में उद्विकासित हुई हैं तथा बहुत करीबी जातियों में भी यह लक्षण पर्याप्त भिन्नता दर्शाता है। अब बात करते हैं पहला पॉइंट कि पश्चिम उत्तर अमेरिका के रीगन सॉरी रिंग नेक सर्प, कौन सा? रिंग नेक स्नैक। दूसरा है डायोडोफिस। बहुत बड़े सर्प होते हैं जिनमें अति विकसित ओपिस्थोग्लाइफ विषदंत पाए जाते हैं। यह एग्जाम्पल है कि भाई किसके अंदर पाए जाते हैं ये वाले। एक तो रिंग नेक स्नैक, साथ में डायोडोफिस, इन दोनों में। नेक्स्ट हम बात करें पूर्वोत्तर अमेरिका के रिंग नेक स्नैक छोटे होते हैं तथा इनमें जो विषदंत हैं उनका विकास न्यूनतम या फिर अनुपस्थित होता है। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करते हैं कि अनेक अफ्रीकन तथा एशियाई ओपिस्थोग्लाइफ सर्प बड़े बड़े जंतुओं को, जिनमें मनुष्य भी सम्मिलित है, बड़े बड़े जंतुओं को जिनमें कौन मानव भी सम्मिलित है, प्राणघातक दंश मारते हैं। ठीक है, परंतु उनका प्राथमिक शिकार छिपकलियां या फिर पक्षी होते हैं, जिन्हें ये अपने मुख में तब तक दबोचे रहते हैं जब तक शिकार पूरा निकला नहीं जाता। तो ये कहाँ, ये अफ्रीकन और एशियाई जो सर्प होते हैं बड़े बड़े जंतुओं को निगलते हैं ये, ठीक है, जिनमें हमारे मनुष्य भी सम्मिलित है। अब आप सोच लीजिए ऐसे सर्प जो मनुष्य को तक निगल जाते हैं, नहीं तो कैसे सर्प होंगे। ये प्राणघातक दंश मारते हैं, जिनके एक बार में ही दंश मारते के साथ ही इंसान और अन्य जानवर मर जाते हैं। चलिए दूसरे प्रकार के विषदंत की बात करते हैं। तो दूसरा प्रकार का जो विषदंत है उसका नाम है प्रोटियोग्लाइफस। क्या है? प्रोटियोग्लाइफस। अब देखिए जिसमें प्रोटियो जो है, प्रोटियो का अर्थ क्या है भाई? प्रथम। प्रोटियो का अर्थ क्या हो गया? प्रथम। और ग्लाइफस जो है उसका अर्थ क्या होता है? खोखला। क्या अर्थ है? खोखला। यानी इस प्रकार के जो दंत हैं वो इलेपिडी कुल के किस किस में? कोबरा, माम्बास, कोराल व हाइड्रोफिलिडी कुल के जो समुद्री सर्पों में, ठीक है, समुद्री सर्पों में पाए जाते हैं। यानी इस इसमें कोबरा हुआ, माम्बास हुआ, कोराल स्नैक हुए, इसके अलावा हाइड्रोफिलिडी जो फैमिली है उसके जो सी स्नैक हैं उनके अंदर ये पाए जाते हैं। ठीक है, यह विषदंत अपेक्षाकृत छोटे तथा मैक्सिला के अग्रभाग में स्थित होते हैं। छोटे होंगे, साथ में जो मैक्सिला है उसके भी अग्रभाग में स्थित होंगे। प्रत्येक विषदंत की अग्र सतह पर पूरी लंबाई में एक खांच उपस्थित होती है। क्या होती है? एक नोच है उसके अंदर, वो उपस्थित होती है। अब हम बात करेंगे तीसरे प्रकार के विषदंत की। देखिए अब तीसरा प्रकार का विषदंत जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है आपकी स्क्रीन पर, कौन सा है? सोलिनोग्लाइफस, या ये रहा सोलेनोग्लाइफस, जिसमें सोलन का अर्थ क्या है? पाइप, और ग्लाइफस का अर्थ क्या है? खोखला, यानी खोखला पाइप, जिसमें हमने अभी एक सबसे पहले जो चित्र के द्वारा जो समझा था वो कौन सा था? सोलेनोग्लाइफस टाइप का विषदंत ही था। उसमें आपको ध्यान हो तो खोखला था ना, उसमें से तो निकल के आता है विष, ठीक है, जिसमें हमने प्राइमरी विनोम डक्ट पढ़ी, सेकेंडरी विनोम डक्ट पढ़ी, याद आ गया होगा डायग्राम, ठीक है। चलें तो देखिए आगे बात करते हैं कि ये जो विषदंत हैं सोलेनोग्लाइफस टाइप के, जो है नई दुनिया के जो पिट वाइपर हैं, वाइपर आपने बहुत सुने होंगे, तो पिट वाइपर हैं तथा पुरानी दुनिया के जो वास्तविक वाइपर हैं, साथ में रेटल स्नेक हैं, उनके अंदर पाए जाते हैं। कौन से? सोलिनोग्लाइफस टाइप के जो दांत होते हैं विषदंत वे, ठीक है। वो इन सर्पों में मैक्सिला पर केवल एक बड़ा कार्यशील खोखला विषदंत उपस्थित होता है। किस पर? मैक्सिला पर। यह सॉरी एक खोखली विषवाहिनी जिसके अंदर इनेमल की परत चढ़ी होती है। किसकी? इनेमल की जो है परत चढ़ी होती है, विषदंत के भीतर से जाकर उनके सिरों पर खुलती है। इसका आधार एक आवरण जो है उसके द्वारा ढका रहता है, जिस पर कई अतिरिक्त तथा विकासशील क्या विषदंत उपस्थित होते हैं। मैक्सिला गोल घूमने में सक्षम होती है, ये हमने पहले भी पढ़ा था, याद हो तो, जिससे मुख बंद होने की स्थिति में विषदंत मुख की छत के निकट फोल्डेड हो जाते हैं, यानी फोल्ड हो जाते हैं वो अंदर की तरफ, सीधी सी बात है। इस प्रक्रिया के कारण सोलेनोग्लाइफ जो है सर्पों के विषदंत बहुत लंबे होते हैं। कैसे होते हैं? सोलेनोग्लाइफ टाइप के लंबे होते हैं तथा शिकार के अंदर तक विष को इंजेक्ट करने में, अंतक्षिप्त यानी इंजेक्ट करने में सक्षम होते हैं। क्योंकि लंबे टाइप के होते हैं तो शिकार के अंदर आसानी से वो दंत आसानी से अंदर तक जाता है और विष पूरी तरीके से उसमें कंप्लीट तरीके से फैल जाता है, अपने अपना प्रभाव जो है पूरे प्रभावशाली ढंग से दिखाता है, जिससे संबंधित प्राणी की मृत्यु हो जाती है या वो अचेतन हो जाता है। ठीक है, या अचेत अवस्था में आ जाता है। ठीक है, तो ये हमारा तीसरा पॉइंट भी ख़त्म हुआ, विषदंत। अब चौथा पॉइंट जो हमारा विष उपकरण में है, और चौथा और सबसे अंतिम पॉइंट जो विषदंत में सबसे चौथा और अंतिम पॉइंट यही है अपना पेशियाँ। तो देखिए पेशियों के बारे में चर्चा करते हैं कि विष जो उपकरण है उसमें तीन प्रकार की पेशियों के विशिष्ट पट्टों से जुड़ा हुआ रहता है, जो कि निम्नलिखित हैं। सबसे पहली जो है डाइग्रेस्टिक पेशियाँ या डाइग्रेस्टिक मसल्स। अब इनकी क्या खास बात होती है, देखिए यह मसल्स एक सिरे से करोटी की कौन सी स्क्वेमोजल अस्थि तथा दूसरे सिरे से निचले जबड़ों की आर्टिकुलर से जुड़ी रहती हैं। कौन सी? Digastric muscles. Next है स्फीनोटेरिगोइड या इन्हीं का दूसरा नाम, अन्य नाम क्या है? प्रोट्रैक्टर टेरिगोइड मसल्स। ये क्या होती हैं? ये इसके जो सर्प होता है उसके अग्र सिरे की ओर स्पिनोइडल भाग तथा उसका जो पश्च सिरा होता है टेरिगोइड हो, जो होता है उसकी पृष्ठ सतह से जुड़ी हुई रहती हैं। ठीक है, कौन? स्पीनोटेरिगोइड या जिनको हम बोलते हैं प्रोटेक्टर टेरिगोइड मसल्स। यह टेरिगोइड जो बोन होती है को आगे की ओर धकेलती है। कहाँ? आगे की ओर धकेलती है। नेक्स्ट और अंतिम मसल्स इसकी अग्र तथा पश्च टेम्पोरेलिस यानी anterior and posterior temporalis muscles.
ये मसल्स जो क्रेनियम होता है कि दोनों ओर की दीवारों तथा निचले जबड़े से जुड़ी हुई रहती हैं। यह मसल्स निचले जबड़े को बंद करने का कार्य करती हैं। विष उपकरण की क्षमता तीन बातों पर निर्भर करती है। कौन कौन सी? पहली, विष जो है इंजेक्ट करने की प्रक्रिया, ठीक है। दूसरा, विष का उत्पादन, और तीसरी बात, विष के निष्कासन की विधि, ठीक है। तो ये विष उपकरण जो है उसकी क्षमता हमने बात करी तीन बातों पर क्या करती है, डिपेंड करती है। अब कल हम पढ़ेंगे बाइटिंग मैकेनिज्म, यानी किस प्रकार से क्या बाइटिंग करते हैं ये सर्प, ठीक है। अब ये बाइटिंग मैकेनिज्म कल पढ़ेंगे, इसमें हम पूरा पूरा प्रोसीजर समझेंगे और उसके बाद में आगे का टॉपिक पढ़ेंगे। तो आज के लिए इतना ही पर्याप्त है, बाकी का हम कल चर्चा करेंगे। तो ये जो हमारा टॉपिक हुआ है, पुनः मैं बता देता हूँ, इम्पोर्टेंट टॉपिक है विष उपकरण, जिसमें हमने चार पॉइंट पढ़े। चौथा पॉइंट जिसमें हमने मसल्स पढ़ा, और दूसरा पॉइंट हम, तीसरा पॉइंट जो हमने पढ़ा विषदंत, जिसमें तीन प्रकार के विषदंत पढ़े। विषदंत को फैंग्स बोलते हैं इंग्लिश में। नेक्स्ट दूसरा पॉइंट पढ़ा विष वाहिका, और पहला विष ग्रंथियाँ। तो ये विष उपकरण के हमारे चार पार्ट हैं, चारों पार्ट इम्पोर्टेंट है और ये आपके सामने रख लिखे हुए हैं कि चार पॉइंट हैं, देख लीजिए आप। और इस डायग्राम को हमें याद रखना होगा। धन्यवाद।